Hello friends, Swara sweet delights में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की रेसिपी है rose sandesh और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो चलो शुरू करें ये रेसिपी। और रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए जिससे आपको नए नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। और हमें Instagram और Facebook पे फॉलो कीजिए। यहाँ पे हमने आधा लीटर दूध उबलने रख दिया है। जैसे ही दूध में और थोड़े उबाल आ जाएंगे उसमें हम विनेगर डालेंगे। विनेगर या नींबू का रस डाल के आप इसे फाड़ सकते हो। यहाँ मैंने 2 चम्मच पानी लिया है और उसमें हम विनेगर डालेंगे। 1 चम्मच विनेगर मैंने डाला है और उसे हम मिक्स कर लेंगे। हमेशा दूध फाड़ते समय हमें लेमन जूस, नींबू का रस या विनेगर डायरेक्ट नहीं डालना है, हमेशा उसे पानी में डाइल्यूट करके डालना है। इसे मैं दूध में अभी डालूंगी। आप देख सकते हो धीरे धीरे ये दूध फट रहा है। थोड़ा थोड़ा डाल के हम एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। ये आप देख सकते हो दूध हमारा फट गया है। आप यहाँ देख सकते हो दूध हमारा अच्छे से फट गया है। और इस छेने को हम छान लेंगे और अच्छे से धो के हम इसे सेपरेट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इसे छान लिया है और इसका एक्स्ट्रा का पानी भी हमने निकाल दिया है और इसका टेक्सचर आप देख सकते हो। तो इसे अब हमें अच्छे से मसल मसल के गूँथ लेना है, इसे हमें सॉफ्ट बना लेना है। बहुत अच्छे से हमें इसे सॉफ्ट करना है, बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए ये। आप यहाँ देख सकते हो लगातार 5 से 7 मिनट इसे हमने मसल मसल कर सॉफ्ट कर लिया है। बिल्कुल सॉफ्ट हो गया ये। क्योंकि हम rose sandesh बना रहे हैं तो इसमें हम डालेंगे rose syrup, ये 1 टीस्पून और ये 2 टीस्पून हम इसमें डालेंगे। आप चाहो तो इस रेसिपी में अलग से रोज़ एसेंस डाल सकते हो, पर मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ये जो सिरप हमने इस्तेमाल किया है उसमें अच्छा रोज़ का स्मेल है, एसेंस है स्ट्रॉन्ग और कलर भी है। और इसमें हम डालेंगे पिसी हुई चीनी। तो पिसी हुई चीनी मैंने ली है करीबन 3 टेबलस्पून। अब यहाँ पे रोज़ सिरप भी मीठा होता है तो आप उस अकॉर्डिंग आप ध्यान दें कि आपको कितनी चीनी की ज़रूरत है। अब इस मिश्रण को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
इस मिश्रण को अब हम पका लेंगे पैन में, ज़्यादा नहीं, बस 2 मिनट हमें इसे हल्का सा सेक लेना है। यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक पैन रखा है और उसमें हम ये हमारा मिश्रण डालेंगे और 2 मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। बिल्कुल धीमी आंच पे हमें इसे बस 2 मिनट के लिए भून लेना है, जिससे इस छेने का कच्चापन चला जाएगा। बिल्कुल 2 मिनट। ये छेना हमारा भुन गया है और इसका कलर चेंज होने से पहले ही हम इसे निकाल देंगे। गैस हम बंद कर देंगे और दोबारा हम इसे बाउल में निकालेंगे। इस मिश्रण को हम अब ठंडा कर लेंगे रूम टेम्परेचर पे और फ्रिज में हम इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे और फिर हम इसका संदेश बनाएंगे। आप मिश्रण को एक बार टेस्ट करके देख सकते हो। अगर आपको मीठा कम लगे, चीनी कम लगे तो आप इस स्टेप में भी चीनी को डाल सकते हो। जैसे ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो आप चीनी को इसमें डाल सकते हो। हमारा मिक्सचर अच्छे से सेट हो गया है। फ्रिज से हमने इसे बाहर निकाला है और इसके अब हम संदेश बना लेंगे। और मैं थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ इसमें डाल रही हूँ। ये एडिबल है पूरी तरह से। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और इसके संदेश बना लेंगे। अब हम इसमें से थोड़ा मिक्सचर लेके हम मनचाहा शेप दे देंगे संदेश का। आप चाहो तो मोल्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और बहुत से जन इस मिक्सचर को नहीं पकाते, डायरेक्ट छेना को चीनी डाल के शेप दे देते हैं। अगर आपको इसे नहीं पकाना है तो आप इसे डायरेक्ट भी बना सकते हो। तो हम इसे बेसिक राउंड शेप ही दे रहे हैं। बीच में थोड़ा सा डेंट हम दे देंगे और इस तरह से हम संदेश बना लेंगे। हमारे ये संदेश तैयार है और इसे हम थोड़े पिस्ता के साथ गार्निश करेंगे। हमारा ये rose sandesh तैयार है। तो रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।